तो इसके लिए मैंने यहाँ पर लिया टमाटर, आलू कटे हुए और हरे मटर। उसको हम अभी उबाल लेंगे। तो मैं एक कढ़ाई में सारी सब्जियाँ डाल रही हूँ, टमाटर, आलू और हरे मटर। उसमें नमक और पानी मिला के उसको ढक के अच्छे से उबाल लूँगी। जब सब्जियाँ नरम हो जाए तब उसको हमें मसलना है। तो मैं यहाँ पर थोड़ा सा हल्दी मिलाऊंगी और उसको अच्छे से मसलती रहूँगी। तो देखिए सब्जियों को मैंने अच्छे से मसल लिया है। अब उसको एक बोल में रखूँगी और उसको साइड पे रख दूँगी। अब उसी कढ़ाई में मैं तेल और बटर एक साथ लूँगी। आप चाहे तो सिर्फ बटर से भी pav bhaji बना सकते हैं, मैं यहाँ पर दोनों यूज़ कर रही हूँ। जब तेल और बटर अच्छे से गर्म हो जाए तब मैं उसमें कटे हुए प्याज डाल दूँगी। प्याज डालने के बाद उसको करीब एक मिनट तक मैं अच्छे से प्याज को भून लूँगी। करीब एक मिनट बाद मैं प्याज के बीच में लहसुन और अदरक का पेस्ट डालूंगी और उसको अच्छे से फिर से करीब एक मिनट तक उसको पका लूँगी। करीब एक मिनट बाद मैं इसमें जीरा पाउडर, लाल मिर्च पाउडर, तीखा आप आपके हिसाब से डालें, pav bhaji मसाला मैं यहाँ पर डाल रही हूँ और उसको आप अच्छे से मिला के करीब एक से दो मिनट तक पका लीजिए। अब मैं इसमें कटे हुए कैप्सिकम डाल दूंगी, या जिसको हम शिमला मिर्च बोलते हैं, और हल्का सा शक्कर मैं यहाँ पर डालूंगी। अगर आपको नहीं पसंद तो आप ना डालें। और उसको मिलाने के बाद मैं यहाँ पर जो बॉईल किए हुए हमारे मसाले हैं वो मसाले मैं यहाँ पर डाल दूंगी। उसको आप अच्छे से मिला लीजिए और स्वाद अनुसार आप उसमें नमक डाल दीजिए। आप चाहें तो यहाँ पर रेड फूड कलर भी डाल सकते हैं, पर मुझे खाने में ज़्यादा कलर पसंद नहीं है डालना, इसलिए मैं नेचुरल ही रख रही हूँ। अब मैं मसालों के साथ फिर से एक बार उसको अच्छे से मसल लूँगी। मसाले के साथ सब्जियाँ आप जितनी अच्छे से मिलाएंगे pav bhaji का टेस्ट उतना ही अच्छा बनता है।
अब मैं इसमें पानी डाल दूंगी। पानी आप आपके हिसाब से डालें, आपको कम नहीं डालना है पर एकदम ज़्यादा भी नहीं डालना है। तो आप पहले थोड़ा डालें, उसके बाद आपको लगे फिर आप थोड़ा डाल सकते हैं। तो पानी डालने के बाद मैं यहाँ पर गरम मसाला मिलाऊंगी और उसको सात से आठ मिनट तक लो मीडियम हीट पे ढक के पका लूँगी। तब तक हम pav bhaji का जो pav है वो हम काट के तैयार कर लेंगे। तो उसको आपको ऐसे तोड़ना है और उसके बीच मैं बटर और लाल मिर्च पाउडर मिलाऊंगी। पर लाल मिर्च पाउडर आपके हिसाब से, अगर आपको तीखा नहीं पसंद तो सिर्फ आप बटर से ही करें। तो मैं इसके लिए एक तवे पे बटर डाल रही हूँ और उसके ऊपर ही मैं हल्का सा लाल मिर्च पाउडर डाल दूंगी और झट से pav को अच्छे से मिला लूँगी। आप ऐसे मिलाइए कि दोनों साइड में मसाले लग जाए अच्छे से। ज़्यादा देर pav को आप तवे पे ना रखें, करीब बीस या तीस सेकंड तक आप pav को गर्म कर लें। उसके बाद उसको निकाल के भाजी के साथ सर्व कर लें। सर्व करते टाइम प्लेट पे छोटे-छोटे कटे हुए आप प्याज रखें और नींबू रखें। नींबू से भाजी का जो टेस्ट है वो बहुत अच्छा हो जाता है, पर हम नींबू जो है वो इंस्टेंट मिलाते हैं। और pav bhaji के साथ अगर लहसुनी चटनी हो जाए तो pav bhaji का मज़ा ही कुछ और है। तो लहसुनी चटनी का लिंक नीचे दिया हुआ है, आप उसका रेसिपी भी आप देख सकते हैं। ये रेसिपी आप घर पे ज़रूर बनाएं और कैसा लगा आप कमेंट सेक्शन में मुझे ज़रूर बताएं।